Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड वीडियो पसंद आता है तो like this video. Let's start your reading. आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, पर्सनल रीडिंग के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है। ओ वाओ, आपके पार्टनर आपको लेकर क्या सोच रहे हैं? देखिए, आपकी तो ज़िंदगी के अंदर रौनक ही रौनक, ठीक है। यहाँ पर ऐसी एनर्जी है कि आपके पर्सन को नज़र आता है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा लाइट है, सन की एनर्जी है, ठीक है, जो रोशन करती है दुनिया को। यहाँ पर ना बहुत सारे लोग जो एनर्जी निकल कर आई है ना, वो दिखाती है कि बहुत सारे लोग अपनी जो उनके अंदर एक था ना कि मैं बेचारी हूँ, अबला हूँ, लाचार हूँ, नारी हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर मैं फेमिनिन एनर्जी की बात कर रही हूँ, जिनके अंदर भी कुछ मेल्स भी होते हैं जिनके अंदर ये वाले गुण होते हैं, जिनके अंदर हाई फेमिनिन एनर्जी होती है, उनके अंदर भी ये वाले गुण होते हैं कि मैं लाचार हूँ, बेबस हूँ, अबला हूँ, ठीक है। लाइक वो होती ना कि मैं क्या कर सकती हूँ, मैं, मेरे से तो होगा ही नहीं, मेरे पास फाइनेंशियली इंडिपेंडेंसी नहीं है, मैं अभी इतना कर रहा हूँ, उतना कर रहा हूँ, जो अपने आप को एक विक्टिम एनर्जी में देखते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग को ऐसा लगता है कि फेमिनिन होना, फेमिनिन एनर्जी में होना एक विक्टिम एनर्जी में होना है, ठीक है। अपने आप को बेचारा समझना, लोग पूछते हैं कि इस दुनिया में सबसे बड़ा पाप क्या है, एक्चुअली सबसे बड़ा पाप है अपने आप को कमज़ोर या बेचारा मानना। तो यहाँ पर वो एनर्जी आ रही है कि आप उस एनर्जी में फ़िलहाल तो मेरे को नहीं नज़र आते। With sun, judgement and world card थे आप इस ऊर्जा में, ठीक है, एक टाइम पीरियड में थे आप इस ऊर्जा में, लेकिन राइट नाउ नहीं है। राइट नाउ आपकी जो ऊर्जा है हाई मैस्कुलिन एनर्जी, एम्परर दिख रहा है यहाँ पे, एम्परर कार्ड बात कर रहा है कि strong masculine energy, feminine energy है आपके भीतर, लेकिन स्ट्रॉन्ग मैस्कुलिन एनर्जी, सन और एम्परर ये दो कार्ड्स बात करते हैं कि आपके अंदर आपने, आप इस वक्त में काफ़ी अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से बाहर की चीज़ों के साथ डील कर रहे हैं, प्रोवाइडर हैं आप, चीज़ों को हैंडल कर रहे हैं, स्टेबिलिटी पर फोकस्ड हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। सारे गुण जो है ना आपके अंदर की मैस्कुलिन एनर्जी के गुण होते हैं, ठीक है। जितनी लड़कियों में आप ये सारी चीज़ें देखते हो, जितने लड़कों में आप ये सारी चीज़ें देखते हो, वो सब मैस्कुलिन एनर्जी में, उनकी मैस्कुलिन एनर्जी बैलेंस होती है। और जिनके अंदर आप ये गुण नहीं देखते, जो बेचारी नारी टाइप से लड़कियां ज़िंदगी को जीती हैं, लड़के जो ज़िंदगी को जीते हैं, जिनके अंदर इस तरह की एनर्जी होती है, वो कहीं ना कहीं उनके अंदर फेमिनिन एनर्जी हाई होती है, तो वो लविंग, केयरिंग और नर्चरिंग तो होते हैं, लेकिन उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से बहुत ज़्यादा डर लगता है, उनको आ, किसी चीज़ को प्रोवाइड कराने से बहुत ज़्यादा डर लगता है, लोगों के बीच में बोलने से डर लगता है, कोई अकेले काम करने से डर लगता है, बाहर जाने से डर लगता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपकी मैस्कुलिन एनर्जी को शो करती हैं। यहाँ पर आप लोगों की एनर्जी अभी राइट नाउ ये है कि आप हाई मैस्कुलिन एनर्जी में ऑपरेट कर रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ, आप ये हैं कि आप संपूर्ण हैं, ठीक है। यहाँ पर टू ऑफ वन सिखा रहा है कि अब आपकी एनर्जी ये नहीं है कि मैं मेल हूँ कि मैं फीमेल हूँ, मुझे ये करना चाहिए, इस चीज़ से आप उठ गए हैं। जब आपकी आध्यात्मिक यात्रा में आपको छः नौ दिखाई देता है और आपको बैलेंसिंग का मैसेज आता है, तो ये आपको ये कहने की कोशिश कर रहा होता है कि आपके अंदर मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी बराबर में बैलेंस हुई है। जब ये ऊर्जा आपके अंदर बैलेंस होती है तो आप कभी विक्टिम कार्ड प्ले नहीं करते हो कि मैं तो फीमेल हूँ, क्या करूँ मैं, कैसे करूँ मैं, मुझसे नहीं हो पाएगा, मैं तो अबला हूँ, बेचारी हूँ, नहीं बोलेंगे आप। और ना ही आप over attitude, egoistic energy, dominating energy, इन सब चीज़ों में भी आप नहीं होंगे। एक बैलेंस आपके भीतर होगा और इस बैलेंस को ही कहीं ना कहीं दुनिया सराहती है, ठीक है। क्योंकि अगर इनमें से एक भी एनर्जी आपके अंदर हाई होती है तो आपका जो नेचर है, आपका जो व्यक्तित्व है, वो अलग दर, अलग तरीके से प्रदर्शित होता है दुनिया के आगे। तो फिलहाल आपकी ऊर्जा यही है कि आपने अपने आप को बहुत अच्छा और बहुत अच्छे से बैलेंस कर रखा है। और आपके पर्सन की एनर्जी में ये दिखाई देता है कि वो इस चीज़ को लेकर आपको, आप पर मतलब जैसे कहते हैं ना इमोशनल होना, आपको लेकर इमोशनल होना, क्योंकि आप जब ये इस ऊर्जा में आ रहे हो तो आपका जो पर्सन है वो इमोशनल ऊर्जा में जा रहा है। जब आप बहुत ज़्यादा ओवर इमोशनल इंसान होते हैं तो आप उसके हिस्से का काम कर रहे होते हैं।
तो वो आपको अपनी इमोशनल एनर्जी शो नहीं करता। जैसे मान लीजिए आपको 50 एनर्जी शो करनी है, 50 इमोशनल एनर्जी सामने वाले को शो करनी है। अब आप गए उसके सामने और आपने 80 प्रतिशत ऊर्जा इमोशनल आपने शो कर दी, तो वो 20 भी दिखाने को मैं इंटरेस्टेड नहीं होगा। फिर वो कहेगा मैं 20 भी क्यों दिखाऊं, 100 का 100 तुम ही दिखाओ, ठीक है। अब तो वो अपनी इमोशनल एनर्जी आपको शो करना बंद कर देगा क्योंकि आपने उसके हिस्से का काम किया। इसी वजह से रिलेशनशिप में आज के टाइम में ब्रेक लग रहे हैं, क्योंकि एक व्यक्ति ओवर इमोशनल, ओवर डिजायरेबल और वो दूसरे वाले के सिर के ऊपर जाके बैठ जाता है कि अब तुम मेरे को चलाओ। एंड सोशल मीडिया ने इतनी ज़्यादा आप लोगों की डिज़ायर्स हाई कर दी हैं <laughs> इस तरह की चीज़ें दिखा दिखा के दिखा दिखा के कनेक्शन टूटना स्वाभाविक है। इंसान की एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई होती हैं क्योंकि उन्होंने बहुत कुछ ऐसा देख लिया है कि ऐसा होता है, वैसा होता है, लड़की ऐसे होती है, लड़का ऐसा होता है, वो हीरो होता है, ये होता है। तो यहाँ पर जो एनर्जी निकल कर आ रही है ना, ये इस चीज़ की बात कर रही है कि आप बैलेंस हो, आप ठीक है, आप रियलिटी में आए हो, रील में नहीं जी रहे हो, रियलिटी में जी रहे हो। रील में जब जीते हो तो फोर ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी आती है जहाँ पर आप कह रहे हो कि मुझे ऐसी ऐसी चीज़ें चाहिए, लेकिन ऐसी ऐसी चीज़ें एग्जिस्ट नहीं करती। हाँ, अगर आप फिर भी चाहते हैं कि ऐसी ऐसी चीज़ें मेरे को मिल जाएं, तो वैसी ऐसी चीज़ों के लायक आप खुद भी बनना पड़ता है। लाइक अगर आप किसी फिल्म के हीरो की तरह अपने पार्टनर को देखते हैं तो फिल्म की हीरोइन की तरह भी आपको देखना पड़ेगा कि वो सेक्रीफाइसेस और वो ये और वो, ठीक है ना। तो वो एनर्जी यहाँ पर मुझे नज़र आ रही है कि आपके अंदर अब एक बैलेंस आया है कि आप रियलिटी में आए हो, कि अब यहाँ पर इस तरह की एनर्जी आप कनेक्शन में क्रिएट नहीं करेंगे जहाँ पर आप उस इंसान को, सामने वाले इंसान को बहुत you know अपनी तरफ से ओवर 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 दिए जा रहे थे, बहुत सारी मिठाई आप उसे खिलाए जा रहे थे जबकि उसे मीठा पसंद ही नहीं था। फिलहाल आपकी एनर्जी ये है। उसके बाद है आपकी मून की एनर्जी और सन की एनर्जी। अगेन मैंने देखो अभी बैलेंस की बात की, अगेन सन और मून की एनर्जी, अगेन ये मैस्कुलिन फेमिनिन एनर्जी की बात कर रहा है कि आपने ऊर्जा बैलेंस की है, आपने अपने अंदर एक नियंत्रण लेके आया है कि मुझे कितना बोलना है और कहाँ बोलना है, कब स्टैंड लेना है, कब मुझे प्यार से डील करना है, कब और मुझे कब कैसा बोलना है, लाइक मेरी वाणी पर किस तरीके से वो चीज़ होती है, लाइक मुझे कैसे बोलने की ज़रूरत है जिससे मेरी मेरे हिस्से में तकलीफ़ भी ना आए और मुझे मेरी बात भी मैं सामने वाले तक डिलीवर कर पाऊँ। मतलब हर चीज़ का ना एक तरीका होता है, एक गुण होता है, सर्वगुण संपन्न। बेसिकली यहाँ पर एनर्जी आती है स्पिरिचुअल अवेकनिंग के टाइम की यूनिवर्स कहता है सर्वगुण संपन्न बन जाओ, ठीक है, और सर्वगुण संपन्न को ही प्राप्त करो। तो यहाँ पर वो एनर्जी है सर्वगुण संपन्न वाली, क्योंकि ना एम्प्रेस जब एनर्जी निकल कर आती है ना तो वो ये एनर्जी दिखाती है सर्वगुण संपन्न वाली, क्योंकि वो इंसान को यूनिवर्स इतना सिखाता है, इतना सिखाता है, ओ my God, आप सोच भी नहीं सकते किस लेवल से उसको सिखाया जाता है। यूनिवर्स लिटरली उसको वो बना देता है जो उसे होना चाहिए, परफेक्ट व्यक्ति। और जो परफेक्ट खुद है वही परफेक्ट सामने से डिजर्व करता है, और जो खुद ही परफेक्ट नहीं है, खुद ही कुछ भी बोलता है, कहीं भी कुछ भी करता है, कैसे भी खाता है, कैसे भी डिसीजंस लेता है, ना खुद बैलेंस है, ना इंडिपेंडेंट है, ना ही अपने आप को संभाल सकता है, ओवर डिज़ायर्स में सोच सोचता रहता है, ओवर थिंकर है, ऐसे व्यक्ति की ज़िंदगी में ऐसा ही इंसान तो आएगा जिन सब चीज़ों को मिरर करेगा, क्योंकि ऐसी कमियां ऐसी एक व्यक्ति में हैं, राइट।
जो परफेक्ट है उसके अंदर कोई कमियां नहीं है, तो वो वैसे ही इंसानों को डिजर्व करता है, तो वो वैसे ही इंसान को मैनिफेस्ट करेगा अपनी लाइफ के अंदर। तो यहाँ पर जो जैसा चाहता है वैसा खुद बने, तो, तो वो आपकी डिज़ायर यूनिवर्स पूरी करे कि हाँ मांग रहा है तो उस लायक भी तो है। कुछ लोग आते कहते हैं परफेक्ट दो यूनिवर्स मुझे, पर बात पर कहते हैं पहले अपने को देख शीशे में कि तू परफेक्ट है, जितना परफेक्ट है उतना ही परफेक्ट सामने से आ जाएगा तेरे लिए। तो ये एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है कि राइट now आपकी एनर्जी बहुत बैलेंस है, आपके पर्सन आपकी एनर्जी को बहुत अच्छे से समझ पा रहे हैं और उनके अंदर आपको लेकर इमोशनल एनर्जी ज़्यादा है, जो उनके अंदर एकदम था ना आपको लेकर इमोशनल नहीं रहते थे, प्रैक्टिकल साइड एक्टिवेट था, क्योंकि इमोशनल साइड आपका एक्टिवेट था। आप सामने वाले को मिठाई खिला रहे थे, सामने वाला आपको तीखा खिला रहा था बहुत अच्छे से, आप मिठाई और तीखे का बैलेंस ही नहीं कर रहे थे लाइफ के अंदर, अभी हुआ है वो बैलेंस, ठीक है। एस ऑफ कॉइन्स, इस समय ना आपके पास अपॉर्चुनिटी भी आ रही है। पहले आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत कमी थी, आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी, आपको अपने आप को शो करने के लिए अपने को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी, क्योंकि आपने कभी अपने आप को शो करने के बारे में सोचा ही नहीं, आपने दिखाने की कोशिश ही नहीं की कि आप दुनिया के नज़र show the world the real you, ठीक है, जो यूनिवर्स कहता है कि अपनी रियलिटी रखो सामने, लेकिन आपने रखने की कोशिश ही नहीं की। आपको तो बस अपनी खुशियों से मतलब था कि कैसे भी जोड़ तंगोड़ के, रो गा के, परमात्मा से मांग के बस मुझे खुशियाँ मिल जाएँ, ठीक है। एक होता है कि वर्थ के साथ खुशी को पाना, एक होता है सिर्फ मांगना। मुझे ऐसा लगता है, मैं अपनी रीडिंग में जो गाइड करती हूँ कि वर्थलेस खुशी भी बेकार है, ठीक है, कि वर्थलेस खुशी आपको बहुत लंबे समय तक टिकेगी नहीं ज़िंदगी में आपके, वो संभाल नहीं पाओगे आप बहुत लंबे समय तक। एक ऐसे इंसान को कार में बैठा दिया जाए जैसे ड्राइव करना नहीं आता तो गाड़ी ठोक देगा कहीं आगे जाके, लेकिन पूरी गाड़ी चला नहीं पाएगा। उसी तरीके से एक इम्परफेक्ट व्यक्ति को परफेक्शन वाला व्यक्ति दे दिया जाए तो वो उस व्यक्ति के साथ चीज़ें ख़राब ही करेगा। इसी वजह से आपको वही मिलता है जितना आप संभाल पाते हैं, ठीक है ना। तो अभी राइट now आपकी ऊर्जा ऐसी है कि अब आपने अपने आप को दिखाना शो किया है, लोगों को बताना शो किया है, आपने अपनी वर्थ को रियलाइज़ किया है, तो आपके पास अपॉर्चुनिटी आ रही है। आपने खुद को चूज़ किया है तो यूनिवर्स आपको चूज़ कर रहा है। आपने खुद को चूज़ नहीं किया था तो यूनिवर्स ने भी आपको गिरा दिया था, उन्होंने भी आपको चूज़ नहीं किया था। अभी आपकी एनर्जी में आप ये सारी चीज़ें आपको किसने सिखाई? आपके पार्टनर ने सिखाई। तो गुरु कौन हुआ आपका? आपका पार्टनर हुआ। तो वो बेसिकली आपका स्पिरिचुअल गुरु है जिसने भी ये सारी चीज़ें आपको सिखाई हैं। तो उसको एक गलत नज़र से देखने की बजाय आप उसे ऐसे भी देख सकते हैं कि वो आपका स्पिरिचुअल गुरु है, कि अच्छी नज़रें अगर आपके पास हैं तो आप अच्छे तरीके से देखें, और आपके पीढ़ी वाली अगर आपके पास नज़रें हैं तो आप उस नज़रिए से देखेंगे। फिलहाल तो मुझे अच्छे खासे गुरु आपके नज़र आते हैं जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा लर्निंग दी है और बहुत अच्छी लर्निंग दी है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये देख के कि इस पर्सन ने आपको ये सारी चीज़ें सिखाई, ठीक है। आपको दुख हुआ होगा, पेन हुआ होगा, बहुत ज़्यादा पेन हुआ होगा, अभी भी हो रहा होगा, ठीक है, लेकिन यकीनन इस पर्सन ने जो आपके लिए किया है ना वो दुनिया में कोई कर नहीं सकता। द वर्ल्ड की एनर्जी कितनी खूबसूरत वो लड़की है, उसके क्राउन चक्रा पर लाइट है। आज आप ये ना होते अगर ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में ना आए होते।
जिसने भी आपको ये इतनी गजब की लर्निंग दी है, ठीक है। चोट दी है उस पर्सन ने, वो बात अलग है, लेकिन इस पर्सन ने आपको वो बनाया भी है जो आप ज़िंदगी में कभी ना बन पाते। जजमेंट की एनर्जी है। आज आपको समझ में आता है कि कौन सही है, कौन गलत है, कौन अच्छा है, कौन बुरा है, किसने क्या किया मेरे साथ, ठीक है। आप जज कर पाते हैं। पहले तो आपको ये नहीं समझ आता था कि आपके लिए कौन अच्छा है कौन बुरा है, जिसने जो कह दिया उसी की हाँ में हाँ आपने मिलाई और चल दिए आप उसी बहती धारा में बहने के लिए। आपके ना तो खुद के ओपिनियंस थे, ना ही आपके खुद के कोई जजमेंट्स थे, ना ही आप अच्छा बोलते थे, ना ही आप, आप सिर्फ इल्ज़ाम लगाते थे। ना आपको अच्छे की पसंद, अच्छे की परख थी, ना बुरे की परख थी। इल्ज़ाम आपको पसंद आता था कि आपने किसी को अगर अपना भरोसा दिया है और उसने आपका भरोसा तोड़ा तो आप इल्ज़ाम लगाएंगे, उसने ऐसा क्यों किया है और आपके साथ ऐसा क्यों हुआ है, इन सब क्यों पर आपका कभी ध्यान नहीं गया। समझदार व्यक्ति बनाया है इस पर्सन ने। एक चीज़ तो मैं बोलूँगी, हाँ इसने आपको तकलीफ दी है, जो भी दिया है इस पर्सन ने, लेकिन आज जो इस पर्सन की वजह से आपका व्यक्तित्व निखर कर आया है ना, इस पर्सन को इस चीज़ का अप्रिसिएशन मिलना चाहिए, क्योंकि ये पर्सन ने आपको इस तरीके की लर्निंग दी है ना जो आप किसी और से नहीं सीख पाते थे। खुद परमात्मा चले आते तो आप शायद मना कर देते कि मुझे नहीं सीखना है। आपके पर्सन की एनर्जी में भी ये नज़र आता है कि वो आपको लेकर उतने ही प्रोटेक्टिव हैं जितने प्रोटेक्टिव आप उनको लेकर थे एक टाइम पर। आप उनको लेकर पास में बहुत प्रोटेक्टिव रहे हैं, आपके पर्सन आज आपको लेकर प्रोटेक्टिव है। देखिए समय आपको सब लौटा देता है, जो जो भी आपने गंवाया और दुगना करके लौटा देता है, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा, ठीक है। सो ये एनर्जी आप लोगों के लिए है। आप बेसिकली अपने आप को हमेशा बेचारा मानते हुए आए हैं और आपने हमेशा अपने आप को बेचारा ही माना है। फूल की एनर्जी दिखाती है कि ये बेचारा मानने वाली जो आपकी ऊर्जा थी, इससे आप बाहर निकले हैं और आपने अपने आप को कहीं ना कहीं एम्परर की एनर्जी में देखा है, स्टेबल एनर्जी में देखा है। आप अपने अंदर मैस्कुलिन एनर्जी को जागृत जब करते हैं ना, तभी आप अपने आप को बेचारा मानना बंद कर देते हैं। जब तक आपके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग फेमिनिन एनर्जी है और आप एक डरपोक इंसान भी हैं, तो फिर आप अपने आप को बेचारा ही मानेंगे, ठीक है। और आपके अंदर हाई मैस्कुलिन एनर्जी है, कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा है और आपको जज्बा है कि आप सब कर लेंगे, तो आप अपने आप को कभी बेचारा, नाकारा, ये शब्द आपको सुने भी नहीं जाते, मानना तो बहुत दूर है, एक्सेप्ट तो आप कभी भी नहीं करोगे कि आप बेचारे हो, नाकारे हो, आपको कुछ मिल नहीं सकता, थोड़ा बहुत आपका कुछ हो जाए, ईश्वर बस इतना सा कर दे, ठीक है। अपनी वर्थ पर चीज़ें मांगे तो परमात्मा इतना खुश होगा आपसे, और आप वर्थलेस चीज़ें मांगेंगे जो आप वर्थ पे नहीं मांग रहे, सिर्फ इसलिए मांग रहे क्योंकि आपको लगता है आप झेल नहीं सकते, आप संभाल नहीं सकते, आपको रोना आ जाएगा, आपकी लाइफ स्पॉइल। इन इन शब्दों पर जब आप कोई चीज़ यूनिवर्स से मांगते हैं ना, तो उसको लगता है क्या ही इंसान मैंने बनाया है। परमात्मा को भी डाउट होता होगा कि मैंने कितना कमज़ोर प्राणी बनाया, ये कितना कमज़ोर इंसान है। राइट नाउ आपके पर्सन ने आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से सिखाई हैं कि आप एक कमज़ोर इंसान नहीं हैं और बहुत पावरफुल पर्सनैलिटी हैं, ठीक है। उसमें आइए, उस रियल व्यक्तित्व में आइए। और ये सारी एनर्जी आपके पर्सन के अंदर जो है वो इमोशनल एनर्जी को हाई करती जा रही है, यानी कि you know जो वो इमोशनल नहीं थे पहले, वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके, सो ये है गाइस आपकी रीडिंग। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.